जब नए डीजीपी आलोक राज पदभार संभाले थे, इसके बाद उनका एक बयान आया था कि बिहार में जब पुलिस के द्वारा कार्रवाई हो तो माफिया के अंदर एक खौफ होना चाहिए कि कार्रवाई हुई है और दिखना चाहिए कि अब जो गड़बड़ करने वाले लोग हैं उन पर कार्रवाई होगी, सख्त कार्रवाई होगी, कोई बख्शा नहीं जाएगा। और ये जो उपलब्धि सामने आया है, ये वाकई नए डीजीपी को जाता है। अब तक जो खबर मिला था उसमें ये अलग हटकर है, यानी बिहार में अगर शराबबंदी ख़त्म कर भी दिया जाए, चलिए मान लिया जाए दशहरा में शराब इकट्ठा ना करने दिया जाए और शराब चालू कर दिया जाए, लेकिन इसके बावजूद बिहार में जिस तरह से डिमांड बढ़ा है इंग्लिश शराब की, एट पी एम और तरह तरह की जो ब्रांड है, तो क्या गारंटी है कि जो शराब माफिया है वो बिहार में नकली शराब नहीं आने देगा, खासकर इंग्लिश ब्रांडेड शराब। आप जब मार्केट से ख़रीदने जाएंगे तो आपको पता चलेगा कि नकली है या असली है, कैसे पता चलेगा? आपसे पैसा तो असली का लिया जाएगा, लेकिन अगर वो नकली मिल गया तो आप क्या करेंगे? तो माफियाओं के ऊपर कार्रवाई होना और माफिया का कमर तोड़ना ज़रूरी है। अगर शराब चालू करना भी है तो भी और नहीं करना है तो भी, दोनों ही सूरत में जो शराब माफिया है उस पर कार्रवाई होना बहुत ज़रूरी है। ये जो खबर है राजस्थान से, राजस्थान से हरियाणा के रास्ते, हरियाणा यूपी के रास्ते पांच लोग शराब लेकर आ रहे थे। 332 किलोमीटर तक पुलिस इन माफियाओं को रेकी करती है, पीछा करती है। और शराब के पाउच की अगर बात करें तो 2200 पाउच बरामद की गई है। बहुत बड़ी उपलब्धि इसलिए कही जा रही है कि 332 किलोमीटर तक पीछा करना और इसके बाद 2200 पाउच को बरामद करना, पांच आरोपी को पकड़ना, और ये राजस्थान से चलकर हरियाणा के रास्ते, उत्तर प्रदेश के रास्ते ये बिहार आ रहा था, जिसे पकड़ा गया चरखी दादरी के पास से। ये बौंद कला जगह का नाम है, जहाँ पे जब पूछताछ हुई तो सारा मामला सामने आया। हालांकि पुलिस को पहले ही शक था। तो कुल मिलाकर बिहार पुलिस डीजीपी का अब ये प्लान है कि जितने भी माफिया हैं इसको जड़ से मिटाना है, चाहे भू माफिया हो, शराब माफिया हो या फिर बालू माफिया हो। जड़ से मिटाने के लिए, जड़ से ख़त्म करने के लिए इसके तंत्र, इसके जड़ कहाँ कहाँ से जुड़े हैं उसे पता लगाया जा रहा है और उस पर वार किया जा रहा है। बिहार में बालू माफिया जो पुलिस वाले के ऊपर गोली चला देता था, पुलिस वाले के ऊपर गाड़ी चढ़ा देता था, अब मजाल नहीं है कि पुलिस वाले को हाथ लगा दे, क्योंकि अब जो कार्रवाई हो रही है वाकई दिख रहा है, खौफ आ रहा है, खौफ दिख रहा है, लेकिन ये अचानक से बदलाव नहीं होगा। बिहार है और बिहार एक ऐसा प्रदेश है जहां बरसों से, दशकों से भ्रष्टाचार का आरोप लगा, नेता हो, अधिकारी हो, जेल भी गए, लेकिन इसके बावजूद भ्रष्टाचारी का जो सिलसिला है थमने का नाम नहीं ले रहा है। लेकिन जब कार्रवाई होगी तो खौफ होगा, और जब खौफ होगा तो इन इस तरह की जो अपराध है इसमें कमी आएगी और पुलिस को राहत की सांस लेने का मौका मिलेगा। परेशान है पुलिस वाले भी परेशान है। देखिए, जो रिश्वत खा रहे हैं, जो कमीशन खा रहे हैं, वो तो खा रहे हैं, लेकिन जो ईमानदारी से ड्यूटी करना चाहते हैं, जो बिहार को सशक्त बनाना चाहते हैं, वो लोग भी चाहकर कुछ नहीं कर पाते हैं, क्योंकि सब यहाँ पे बड़े अधिकारी मिले हुए हैं और बड़े अधिकारी का जो आदेश होता है वो मानना पड़ता है। लेकिन जब कुछ ईमानदार बड़े पुलिस आ जाते हैं ना, बड़े ऑफिसर, तो बाकी जो ईमानदार पुलिस वाले हैं, ऑफिसर हैं, उनको हिम्मत मिलती है। जैसा कि आपने ये देखा होगा कि जब कोई बड़ा शातिर अपराधी पकड़ा जाता है तो उसने जितना भी अत्याचार किया है उसके खिलाफ लोग एक साथ बाहर निकलकर और बयान देने लगते हैं कि इसने मेरे साथ भी फ्रॉड किया, मेरे साथ भी किया, क्योंकि तब लोगों को लगता है कि अब ये जब शिकंजे में आया है तो इस पर कार्रवाई होगी और ये जेल जाएगा और जेल में रहेगा, इसके बाद ये सुधरेगा। लोगों के अंदर हिम्मत आती है। उसी तरह से बिहार पुलिस के अंदर भी अभी हिम्मत देखने को मिल रहा है कि ईमानदार डीजीपी आए हैं और ये सचमुच बिहार को बनाएंगे, बिहार को संवारेंगे और इसका रिजल्ट अचानक से देखने को नहीं मिलेगा, चाहे शराब माफिया हो या कोई भी माफिया हो। बिहार में अगर शराब खोल भी दिया जाएगा तो आप चैन की सांस नहीं ले सकते हैं। ये शराब माफिया अपना अपनी जो इनकी जो हरकतें हैं ना, वो करते रहेंगे और लोगों को परेशान करते रहेंगे, नकली जहरीली शराब परोसते रहेंगे। लेकिन जब कार्रवाई होगी, खौफ होगा, तो इन सब चीज़ों पे लगाम लगेगा ही लगेगा। तो जहाँ से शराब चला, पुलिस वाले वहीं से अगर पीछा करते हुए पकड़ने का कोशिश करते हैं तो इससे फ़ायदा ये होता है कि जहाँ से शराब भेजने वाला है उसके अंदर भी खौफ होता है, और जहाँ तक शराब पहुँचने वाला है, जो पहुँचाने वाला है, सबके अंदर खौफ होता है। बिहार में इस समय भारी मात्रा में शराब पकड़ा जा रहा है, भारी मात्रा में, लाखों करोड़ों का शराब। अब ये बात अलग है कि सब जगह से तस्कर नहीं पकड़ा जाता है, लेकिन कहीं कहीं से सामने जो मामला आया है, हालाँकि एक परेशानी की बात और है कि पुलिस वाले का जो प्लान होता है कि शराब माफिया को इस तरह से पकड़ना है, इस तरह से कंट्रोल करना है। समझिए ना, नीतीश कुमार बिहार में शराबबंदी किए तो जितना सोच कर वो किए थे, उससे ज़्यादा खतरनाक प्लान मिला शराब माफिया का। इसके बाद धीरे धीरे लगाम लगता गया क्या क्या ड्रोन और हेलीकॉप्टर लगाकर, डॉग लगाकर शराब माफिया के ऊपर नकेल कसने की कोशिश किया गया, लेकिन कामयाबी नहीं मिली। लेकिन अब ये जो तरीका है, क्या इसमें कामयाबी मिलेगी? क्योंकि माफिया को पहले ही सारा डिटेल्स पता चल जाता है कि पुलिस का क्या प्लान है, कैसे टारगेट किया जा रहा है अब माफियाओं को। तो पुलिस का जो प्लान होता है, उसका काट ये लोग पहले ही निकाल लेते हैं। देखिए ना किस तरह से भारत सरकार का ये स्कीम है कि ज़ीरो टॉलरेंस। अब आपको किसी भी काम में कहीं रिश्वत नहीं देना है, सरकार जो भी पैसे देगी वो डायरेक्ट आपके खाते में देगी, चाहे इंदिरा आवास हो या किसी भी तरह का योजना हो, सीधे आपके खाते में भेजी जाएगी। लेकिन क्या रिश्वत नहीं लिया जा रहा है? लिया जा रहा है ना, तरीका निकाल लिया गया ना। उसी तरह से शराब माफिया भी तरीका निकाल ही लेता है और इसी बात का सबसे ज़्यादा खतरा है। लेकिन डे जो नए डीजीपी हैं, ये अगर तैयारी करेंगे पूरी तरह से, जैसे सबसे पहले कि आपको आधुनिक टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करना होगा, जैसे लोकेशन ट्रैक करना, शराब माफिया का कॉल डिटेल्स कहाँ किससे बातें होती है, जैसे जो एक बार शराब माफिया पकड़ा जाता है तो इसके बाद उसके कॉल डिटेल्स को खंगाला जाए, देखा जाए कि इसकी बातें किसके किसके साथ होती है और उन सब का डिटेल्स पे नज़र रखी जाए। अब ये जो आधुनिक तकनीक है, इसका इस्तेमाल किया जाएगा तो शायद शराब माफिया पे लगाम लगाया जा सकता है, लेकिन थोड़ा मुश्किल तो है। अब दशहरा से पहले अगर शराबबंदी हटाया जाता है तो इसका फ़ायदा सीधे सीधी बिहार सरकार को जाएगा, क्योंकि शराब ना तो बिकने का, बिकने से थमने का नाम ले रहा है, और ना ही, और ना ही बिहार में शराब आने से बाज आ रहा है, यानी शराब माफिया शराब पहुंचाने से बाज आ रहा है। तो कैसे लगाम लगाया जाएगा? मतलब नए डीजीपी साहब बिहार पुलिस चाहे कितना भी बेहतर काम करे, लेकिन आठ वर्षों का जो रिकॉर्ड है उस रिकॉर्ड को देखते हुए यकीन करना मुश्किल है, भरोसा करना मुश्किल है कि नए डीजीपी साहब इन सब पे कंट्रोल लगा पाएंगे। और सबसे बेहतर तरीका यही होगा कि आप कंट्रोल करें और जनता, बिहार सरकार, बिहार सरकार के खजाने, शराब माफिया सभी को देखते हुए फैसला लें ताकि सबका भला हो और सबको फ़ायदा हो।